Hello students, welcome to Maths Magic Academy. Students, हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इस चैनल पे क्लास टेंथ, क्लास टेंथ की बुक ICSE candid Evergreen की जो बुक है उसके जो चैप्टर है वो मैं डिस्कस इस चैनल पर करने जा रही हूँ। ठीक है जी, आज सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे chapter number 7, ratio and proportion, chapter number 7। दोबारा बता देती हूँ, Evergreen की बुक है ये, Evergreen की candid की। ठीक है जी, ratio and proportion ये वाला चैप्टर है, इसके जो क्वेश्चंस है वो हम यहाँ पर आज डिस्कस करेंगे। ठीक है जी, सबसे पहले प्रोपोर्शन क्या होता है, ये है हमारा चैप्टर। जैसे कोई भी है, ये होता है प्रोपोर्शन में अगर ए और बी को डिवाइड करके इक्वल टू किसके आ जाए, सी और डी को। ए को बी को हमने डिवाइड किया आपस में, सी को डी के साथ डिवाइड किया, अगर दोनों का आंसर सेम आ जाए तो हम बोलेंगे कि ये प्रोपोर्शन में है। इसकी जनरल फॉर्म ऐसी होती है, ऐसे लिखते हैं हम इसको, मीन्स ये क्या है, प्रोपोर्शन में। अगर इन दोनों को डिवाइड करेंगे, इन दोनों को डिवाइड करेंगे, अगर आंसर सेम आ गया तो वो क्या होते हैं, प्रोपोर्शन में। जैसे कि एग्जाम्पल ले रही हूं मैं एक, डिवाइड करने के बाद सेम आ रहे हैं ना, दोनों दोनों सेम आ रहे हैं, इसका मीन क्या है, 5 10 20 एंड 40 हमारे पास क्या है, प्रोपोर्शन में है। ठीक है जी, 5 10 20 40 हमारे पास क्या है, प्रोपोर्शन में। अभी इनका देख लो, जो ये हमारे पास होते हैं ए बी, तो लास्ट वाला फर्स्ट वाला, इसका नाम होता है एक्सट्रीम्स, ये होते हैं एक्सट्रीम्स और ये होते हैं मीन्स, ये होते हैं एक्सट्रीम्स, ये होते हैं मीन्स। ठीक है जी, चलते हैं अभी हमारे अब बेसिक है जो सारे, पहले वो बता रही हूँ आपको, फिर हम उसके बाद साथ में ही एक्सरसाइज के ऊपर आ जाएंगे। अगर हमारे पास इस तरह है, इस, इस तरह बोला उन्होंने कि A B C is in continue proportion, अगर ऐसे कंटिन्यू प्रोपोर्शन बोला है तो आपने क्या करना है, जो सेंटर वाला है उसको रिपीट करना है। इसको ऐसे लिखोगे आप, like A over B equals to B over C. ठीक है, अभी हम जब स्टार्ट कर रहे हैं इसकी एक्सरसाइज 7.2, एक्सरसाइज है हम स्टार्ट कर रहे हैं इसकी 7.2, उसका फर्स्ट क्वेश्चन एक बार मैं बुक से आपको दिखा देती हूँ। ये वाले सम है हमारी, फोर्थ प्रोपोर्शन हमने फाइंड आउट करना है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, find the fourth proportional to this. तीन स्टेटमेंट है, तीनों का क्या फाइंड आउट करेंगे हम, फोर्थ प्रोपोर्शनल। फोर्थ है जो फोर्थ नंबर पे होगा। ठीक है, चल रही हूं मैं एक्सरसाइज की तरफ।
ये हमारी एक्सरसाइज 7.2 स्टार्ट कर रहे हैं हम इसका फर्स्ट क्वेश्चन। इस तरह स्टेटमेंट दी हुई है हमें, हम करेंगे लेट फोर्थ प्रोपोर्शनल। फोर्थ नंबर पे हमने x को लेट किया है फोर्थ प्रोपोर्शनल। अभी 15 क्या हो जाएगा Ratio में, इसकी जनरल फॉर्म है, इसको हमने इस तरह से सॉल्व करना है। इसके बाद कौन सा स्टेप लगेगा, क्रॉस मल्टीप्लाई। X गया इधर को 15 40 के पास। देन अभी हमने x फाइंड आउट करना है 25, 25 इधर के पास किसका हो जाएगा, डिवाइड का। मल्टीप्लाई है तो दूसरी साइड जाके किसका होगा, डिवाइड का। कटिंग कीजिए अब इसकी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी। जो हमारे पास फोर्थ प्रोपोर्शनल है वो हमारे पास आ रहा है 24। फोर्थ प्रोपोर्शनल है हमारे पास 24। ठीक है, अभी हम चलते हैं इसके सेकंड क्वेश्चन की तरफ। फिर इसका आंसर चेक कर लेते हैं। यस 24 आ रहा है फर्स्ट का। सेकंड स्टेटमेंट की तरफ चलते हैं, बिल्कुल इसी तरह से उसका भी सोल्यूशन होगा। अ, उसमें बट पॉइंट दिया हुआ है 1.5, 4.5, 3.6, देन फोर्थ पूछा है। सबसे पहले हमने क्या करना है, लेट फोर्थ प्रोपोर्शनल एक्स, इसको इसकी जनरल फॉर्म में लिख लेना फिर, देन Ratio में, देन उसके बाद हम करेंगे इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई। एक्स गया 1.5 के पास, 4.5 गया उधर मल्टीप्लाई में। ये 1.5 है जो मल्टीप्लाई के इधर किसका हो जाएगा, डिवाइड का। 1.5 एंड 4.5 कटिंग हो रही है इसकी 3 पे, देन मल्टीप्लाई के कर लेना, बीच में पॉइंट है उस बात का ध्यान रखना। सिक्स थ्री ज़ा एटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, टेन, टेन पॉइंट एट। ठीक है जी, ये हो, हो, चल रही है हमारी 7.2 एक्सरसाइज। क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा जो उसका सब पार्ट था फर्स्ट क्वेश्चन का कंप्लीट हो चुका है। अभी हम चल रहे हैं इसके थर्ड पार्ट की तरफ। थर्ड पार्ट हमारा थोड़ा सा हार्ड है इन दोनों से, क्योंकि उसमें जो वैल्यूज है वो ए बी की फॉर्म में दी हुई है।
थर्ड है हमारे पास A square minus B square, A square minus A B, A cube plus B cube. Step सारे वही हैं। सबसे पहले हम लेट करेंगे फोर्थ प्रोपोर्शनल एक्स, देन इसको इसकी फॉर्म में लिख दीजिए, डिवाइड में लिखिए। देन अभी हमने इसकी एक्स फाइंड आउट करनी है। अभी देख लो, यहाँ थोड़ी सी सॉल्विंग मैं पहले ही कर लेती हूँ। यहाँ पे फॉर्मूला खुल रहा है ऊपर A square minus B square का क्या फॉर्मूला खुल रहा है, A plus B A minus B. इधर ए कॉमन दिख रही है मेरे को, ए मैंने कॉमन निकाल ली। मैंने पहले ही सॉल्विंग शुरू कर दी है, आप पहले एक्स को रिप्लेस करके बाद में भी अगर करना चाहो तो कर सकते हो। A minus B, A minus B मेरा कैंसिल हो रहा था, मैंने कैंसिल कर दिया। अभी जो बचा है उतना पहले लिख लेते हैं, फिर हमारा एक बार और एक फॉर्मूला खुल जाएगा। आ, सबसे पहले एक्स को हम उसकी जगह पर लेके जा रहे हैं, एक्स को शिफ्ट कीजिए उधर, ए प्लस बी, ये ए को ले जाइए इसके साथ। अभी हमने क्या करना है, ए प्लस बी को डिवाइड करेंगे हम ए प्लस बी, इधर मल्टीप्लाई का था दूसरी साइड जाके हो जाएगा डिवाइड का। अभी हम यहाँ पर फॉर्मूला खोलेंगे, ऊपर बन रहा है हमारे पास A cube plus B cube. क्या फॉर्मूला होता है A cube plus B cube का? फॉर्मूला होता है A plus B A square minus A B plus B square. Form जितने भी फॉर्मूले हैं आपको सारे अलजेब्रा के अच्छी तरह से लर्न होने चाहिए। इस सम में मैंने दो फॉर्मूले यूज किए हैं। सबसे पहले मैंने किया था A square minus B square का, अब मैं कर रही हूँ A cube plus B cube का। जो कट हो रहा था मैंने कट कर दिया। देन हमारे पास बच रहा है A square minus A B plus B square. आपने आंसर यहाँ पर छोड़ना है, यहाँ पर भी छोड़ सकते हो। अगर आप चाहो तो ए को अंदर मल्टीप्लाई करनी है तो अंदर मल्टीप्लाई करके भी छोड़ सकते हो। यहाँ पर भी करोगे तो फुल मार्क्स मिलेंगे, इसका अगला स्टेप लगा भी दोगे तो भी फुल मार्क्स है। वैसे बुक में पीछे यहाँ तक छोड़ा हुआ उन्होंने, ठीक है, मल्टीप्लाई करनी हो तो कर लेना। ये हो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसके थ्री पार्ट से तीन के तीनों कर दिए मैंने, तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। अभी हम इसके चल रहे हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आ, ये नेक्स्ट क्वेश्चन एक बार देख लेना। Find the third proportion, find the third proportional to. Second question है थर्ड प्रोपोर्शनल। जो पहले हमने फाइंड किया, फाइंड आउट किए थे वो थे हमारे पास फोर्थ प्रोपोर्शनल, अभी हम कर रहे हैं थर्ड प्रोपोर्शनल।
सबसे पहले रब कर लें, चलते हैं फिर आगे। हाँ जी, है सेकंड स्टेटमेंट, सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट 1636। हमने फाइंड आउट करना है थर्ड, लेट कर लो, लेट जो थर्ड प्रोपोर्शन है उसको मैंने एक्स लेट कर लिया है। जब भी हमारे पास थ्री टर्म्स ऐसे आ जाए ना तो ये कंटिन्यू प्रोपोर्शन में होता है, कंटिन्यू प्रोपोर्शन में होता है ये। इसको हमने कैसे खोलना है, जब भी आपने हम आपके सामने तीन चीजें आए तो आपने जो मिडल वाली है उसको रिपीट करना है, मिडल वाली को दो बार लिखना है। इसको आप ऐसे लिखोगे, जब मैंने इसका बेसिक बताया था स्टार्टिंग में ही चैप्टर के, तो उसके बारे में मैंने वहां पर भी समझाया था, ठीक है। ये हमारे पास कंटिन्यू बन रही है, जो मिडल वाली है आपने उसको रिपीट करना है, देन बाकी हमारा सारा क्वेश्चन जो सेम है पीछे वाला बन चुका है। अभी एक्स हमारा कहाँ जाएगा, 16 के पास। देन हमारे पास है 36 मल्टीप्लाई 36, ये 36 इधर शिफ्ट हो गया, ये एक्स इधर शिफ्ट हो गया। देन 16 इधर मल्टीप्लाई का है, दूसरी साइड जाके किसका हो जाएगा, डिवाइड का। कटिंग कर लीजिए बड़े आराम से, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर नाइन जा, देन फिर फोर नाइन जा, हमारे पास आ रहा है nine multiply nine that is equals to eighty one. ये हो, हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट। देन हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड का second part, that is A square minus B square. दूसरा है हमारे पास ए प्लस बी। जो हम स्टार्ट कर रहे हैं हम जिस तरह से, सबसे पहले हम लिखेंगे लेट थर्ड प्रोपोर्शनल एक्स, भी वो अपने आप लिख लेना है, ठीक है। एक्स मैंने डायरेक्ट लगा दिया इसको, इसकी जनरल फॉर्म में लिखो, किसको रिपीट करना है आपने, मिडल वाली टर्म को ले जाइए इसको अपॉन में। देन फॉर्मूला खोलेंगे A square minus B square का, A plus B A minus B. Formula खुलने के बाद ये हमारे पास कैंसिल हो गया, A plus B A plus B cancel है। अभी जो हमारे पास बच चुका है, क्या बच गया हमारे पास, A minus B A plus B X. अभी एक्स जाएगा, एक्स किधर जाएगा, उस तरफ, ए माइनस बी किधर आ जाएगा, नीचे की तरफ। जो भी आपने एक्सचेंज करना है रूल के अकॉर्डिंग ही एक्सचेंज करना है। प्लस है तो माइनस में, माइनस है तो प्लस में, मल्टीप्लाई है तो डिवाइड में, डिवाइड है तो मल्टीप्लाई में। ये इधर मल्टीप्लाई में था, इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। जो हमारा एक्स का आंसर आ कितना आ चुका है, A plus B A minus B. ठीक है, एक बार आंसर चेक कर लेते हैं। यस, बिल्कुल ठीक है। चलते हैं अभी हम इसके थर्ड पार्ट की तरफ।
थर्ड पार्ट है हमारे पास टू, इस तरह मिक्स्ड फ्रैक्शन में है। अगर मिक्स्ड फ्रैक्शन में है तो सबसे पहले उसकी सॉल्विंग कर लीजिए। थ्री टू ज़ा सिक्स सेवन एट, मिक्स फ्रैक्शन सबसे पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई, देन बीच में ये प्लस। पूछा इसमें भी थर्ड प्रोपोर्शन है, लगा लीजिए इसको एक्स, लिख लेना थर्ड प्रोपोर्शन आपने एक्स लेट किया है। मैं एक्स लेट कर रही हूँ, आप कुछ और लेट करना चाहो तो कर सकते हो, बट जनरल एक्स ही चलता है, कुछ और करना चाहो तो आप कर सकते हो। अब इसको देखना, ये एट बाई थ्री अपनी जगह पर लग गया, फोर किसके फोर इसके नीचे लगना है ना, नीचे डिनोमिनेटर में आना था, वैसे वन बाई फोर लगा दिया मैंने, फोर बाई एक्स, ठीक है। अगर आप इस तरह लगाना है इसको इस तरह लगा लो, अगर आप इस तरह से लगाओगे तो कंफ्यूजन मत क्रिएट कर लेना। अगर इसके नीचे लगा लिया ना तो फोर बाई वन है जो नीचे वाली टर्म है ऊपर जाके उल्ट जाएगी, वन बाई फोर बन जाएगा, उसका रेसिप्रोकल हो जाता है। सो, इस तरह से करना, इस तरह कर लो, इस तरह से करना, इस तरह कर लो, मैंने दोनों तरह करके दिखा दिया, पहुंच हम वही रहे हैं, ये इजी रहेगा वैसे। फोर टू ज़ा एट, कटिंग कर दी हमने, two by three equals to four by x. लेके जाइए एक्स को उधर, टू मल्टीप्लाई एक्स, देन थ्री को लेके जाइए फोर के पास। अभी टू, टू क्या हो जाएगा हमारा, डिवाइड हो जाएगा, टू क्या हो गया डिवाइड, टू टू ज़ा फोर, कितना आंसर आ रहा है हमारे पास सिक्स। जो इसका थर्ड पार्ट था, सेकंड क्वेश्चन का थर्ड पार्ट, उसका आंसर हमारे पास आ रहा है सिक्स। यस, बिल्कुल ठीक आ रहा है। चलते हैं अभी हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्ड। अभी उन्होंने इसमें से हम हमसे पूछा, एक बार सबसे पहले मैं आपको स्टेटमेंट बुक से दिखा देती हूँ, चेक कर लीजिए। ये दोबारा बता देती हूँ, मेरे जो मेरे पास बुक है इस वक्त वो candid की Evergreen की बुक है। अगर किसी स्टूडेंट कोई यूज़ करे ना सेलिना की कंसाइज की बुक, तो टॉपिक वही रहते हैं, कुछ कुछ स्टेटमेंट का चेंजेस आ जाते हैं, बट मेथड यही रहेगा, वो भी इस इन वीडियो को यूज कर सकते हैं। मीन प्रोपोर्शन है, मीन प्रोपोर्शन बिटवीन, आगे उन्होंने तीन सम दिए हैं। सो अभी, अभी आपको बताना है मैंने मीन प्रोपोर्शन, मीन होता है मिडल टर्म्स, जो फर्स्ट एंड लास्ट होते हैं उनके लिए हम वर्ड यूज करते हैं एक्सट्रीम। सेकंड या थर्ड के लिए हम क्या यूज करेंगे, जो मिड में है, अगर थ्री है तो जो मिड में है, अगर फोर है तो मिडल में फिर दो आ जाएंगे, उनके लिए हम वर्ड यूज करते हैं मीन। इन्होंने पूछा हमसे mean proportion between six and fifty four, six and fifty four का मीन पूछा हुआ है। मीन लेट कर लीजिए, सबसे पहले लेट कर लिया हमने मीन प्रोपोर्शन एक्स, ठीक है, मीन प्रोपोर्शन हमने एक्स लेट कर लिया। अभी इसको हम बीच में ले लेंगे, एक्स को ऐसे लेंगे। थ्री है तो कौन सी बनेगी, कॉन्टिन्यू, ये कॉन्टिन्यू में है, किस कैसे लिखेंगे इसको, हमने मिड वाली को रिपीट करना है। क्या करना है, मिड वाली को रिपीट, देन क्या बनेगा सिक्स बाय एक्स। बाकी सारे मेथड वही हैं।
मीन आ रहा है, थर्ड आ रहा है, फोर्थ आ रहा है, सिर्फ उसकी पोजीशन चेंज हो रही है, बाकी मेथड वही सारे बन रहे हैं। अगर हाँ कोई कई बार ऐसा होता है कि कोई ना कोई कंडीशन जो कोई स्टेटमेंट है वो थोड़ी हार्ड हो जाती है, फिर हमें उसके अकॉर्डिंग ही उसको ओपन करना पड़ता है। जैसे हमने पीछे दो सम किए हैं उसमें ए बी आ रहा था, तो मैंने उस अकॉर्डिंगली ही उसके फॉर्मूले फिर लगाए कीजिए। अभी इसको सिक्स एक्स स्क्वायर बन गया, सिक्स एंड फिफ्टी फोर आपस में हो गए मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई कर लो, बट ना नहीं करोगे तो इजी रहेगा। पहले मल्टीप्लाई करोगे फिर स्क्वायर रूट निकालोगे, टाइम लग जाएगा। उससे अच्छा है कि इसको ऐसे ही ब्रेक करो। स्क्वायर उधर किसमें कन्वर्ट हो गया, स्क्वायर रूट में। स्क्वायर किधर जा रहा है, स्क्वायर रूट में। सिक्स का करो, टू थ्री जा सिक्स, फिफ्टी फोर के भी फैक्टर बना लो। वैसे आप मुँह जुबानी जो कर सकते हो और लीक कर लो, मैं बना रही हूँ आपके लिए। तीन बार थ्री आ रहा है, एक बार टू आ रहा है, तीन बार थ्री, एक दो तीन बार थ्री, एक बार आ रहा है टू। अभी स्क्वायर रूट का क्या रूल होता है, पेयर हो ना दो, उनमें से स्क्वायर रूट के अंदर दो होते हैं, अगर स्क्वायर रूट हटाना हो तो बाहर एक ही आएगा। जैसे देखो एक थ्री ये वाला आएगा, एक थ्री ये वाला आएगा और एक टू ये वाला आएगा। क्या मेरे पास बाहर आ रहा है, थ्री थ्री एंड टू। कितना आ रहा है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन। ठीक है जी, कितना बन रहा है इसका आंसर हमारे पास आ रहा है एटीन। ठीक है जी, चलते हैं हम इसके सेकंड सम की तरफ। मेथड बिल्कुल सेम लगेगा, थोड़ी स्टेटमेंट हार्ड हो रही है, उसमें अंडर रूट आ रहा है, बस देखने में है डर उसका है, उसमें कुछ नहीं करते हम उसको सॉल्व। सेकंड पार्ट है हमारे पास six plus three under root three, साथ में है eight minus four under root three. पूछा है उन्होंने हमसे मीन प्रोपोर्शन। सबसे पहले मीन प्रोपोर्शन हमने लेट करना है। मीन प्रोपोर्शन हो तो हम कहां पर यूज करेंगे उसको, सेंटर में। रिपीट किसने होना है, एक्स ने। कर लीजिए एक्स को रिपीट। यहाँ पे अभी स्टेप मिस करके डायरेक्ट लिख दिया, आप चाहो तो लिख सकते हो, मैंने हर सम में लिखा है तो अभी नहीं लिखा, आप अपने आप लिख लेना। एक्स एक्स के बाद गया एक्स स्क्वायर हो गया, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, क्रॉस हो जाएगा। स्क्वायर दूसरी तरफ जाके चला जाएगा स्क्वायर रूट में। बीच में हमने खोलनी है इसकी ब्रैकेट, ब्रैकेट खोलेंगे हम, ब्रैकेट आती है तो अच्छी बात है, फिर भी मैं डीपली समझा रही हूँ। सबसे पहले सिक्स लेंगे, उसके अंदर होगा eight minus four under root three. एक टर्म ये लेके इसको सारी के साथ, फिर एक टर्म ये लेके इसको भी सारी के साथ।
इस इक्वेशन को सॉल्व करने की एक शॉर्ट ट्रिक भी है, अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट कर देना, तो मैं इसकी शॉर्ट ट्रिक आपको बता दूंगी। ठीक है, सॉल्विंग पहले मैं डायरेक्ट मेथड जैसे हम कर, करनी होती वैसे कर रहे हैं। एट सिक्स जा फोर्टी एट, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, अंडर रूट बीच में नहीं कर देना, अभी सिक्स को फोर के साथ भी कर दिया, सिक्स को थ्री के साथ भी, ऐसा नहीं करना। देन उसके बाद करेंगे एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, अंडर रूट मत करना। Then three under root three को हमने किसके साथ मल्टीप्लाई करनी है, फोर अंडर रूट थ्री के साथ। इसको बड़े ध्यान से समझना, मैं यहाँ पर डीपली समझाती हूँ। थ्री अंडर रूट थ्री को हमने किसके साथ मल्टीप्लाई करनी है, फोर अंडर रूट थ्री के साथ। करो, यहाँ पर तो हो गया twelve, under root three under root three कितनी बार हो रहा है, दो बार। ठीक है, ये कट गया। ट्वेल्व मल्टीप्लाई थ्री हमारे पास कितना हो गया, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स। कितना आ रहा है हमारे पास, थर्टी सिक्स। डीपली मैंने यहाँ पर आपको ये करके समझाया है। कितना आ रहा है हमारे पास, थर्टी सिक्स। ये हमारे पास आ रहा है, इसका कट हो गया। देन फोर्टी एट में से थर्टी सिक्स हमने अभी क्या करने हैं, माइनस। ऊपर अंडर रूट ऐसे ही चल रहा है। एट में से सिक्स माइनस किया टू, देन आ गया ट्वेल्व। स्क्वायर रूट ट्वेल्व कैसे खोलेंगे स्क्वायर रूट ट्वेल्व को, ट्वेल्व को आप इसके फैक्टर बना लेना, टू सिक्स या ट्वेल्व, टू थ्री या सिक्स। ठीक है, वैसे आप और कर सकते हो, बट मैं छोटी से छोटी चीज करवा रही हूँ यहाँ पर कि अगर किसी भी स्टूडेंट को बेसिक में प्रॉब्लम है तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बिल्कुल नी, नीचे से नीचे वाला स्टेप लगाया जा रहा है। टू एक जो कॉमन निकल रहा है उसे बाहर कर लो, थ्री, ये हमारा क्या हो गया, x equals to two under root three. चलते हैं अभी हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड जो हम कर रहे हैं ना मीन प्रोपोर्शन, उसका है थर्ड पार्ट। ये हमने ये टेंथ क्लास के आईसीएस की फर्स्ट वीडियो है इस चैनल पे, तो सेवन चैप्टर से की है मैंने स्टार्टिंग। अगर आपको किसी और चैप्टर के नोट्स नोट्स चाहिए तो कमेंट में कर देना मैसेज, जिसका जिस चैप्टर की ज़्यादा डिमांड होगी फिर उसी चैप्टर के ऊपर पहले वीडियो बनेगी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो please like share and subscribe. चलते हैं हम अगले पार्ट की तरफ। लेट कर लिया हमने मीन प्रोपोर्शन एक्स। अभी यहाँ पर देख लेना कि हमने एक्स अगर ना लेंगे, जैसे हर बार मैंने एक्स लेट किया, इस सम में भी एक्स आ रहा है, तो अभी दोनों एक्स को अलग रखना है। एक एक्स हमने फाइंड आउट करनी है, एक एक्स इन्होंने बीच में ही दी हुई है। आप चाहो तो यहाँ पर एक्स की जगह पर कुछ और लेट कर लेना कि आपको जो हम अपनी तरफ से लेट कर, कर रहे हैं, जो इन्होंने स्टेटमेंट के बीच में भी एक्स दे दिया कि ताकि आपको कोई कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। मैं यहाँ पर कर रही हूँ कैपिटल एक्स, मैंने यहाँ पर कैपिटल एक्स कर लिया। आप ए बी कुछ भी कर सकते हो। चलो ए ए ए के साथ कर लेते हैं एक्स हमको, एक ए लेट कर लिया मैंने, जो थर्ड प्रोपोर्शन है मैंने क्या लेट कर लिया उसको, सॉरी थर्ड वाला नहीं, मीन प्रोपोर्शन क्वेश्चन कर रहे हैं हम। मीन प्रोपोर्शन मैंने क्या लेट कर लिया, ए।
तो अभी हर समय जैसे पीछे एक्स लेट करते थे ना, तो मैं एक्स की वैल्यू निकालती थी, इस बार मैंने ए लेट किया है तो मैंने ए की वैल्यू निकालनी है, एक्स की नहीं निकालनी। बाय चांस इस स्टेटमेंट में एक्स आ चुकी है, उसका हमारे मीन प्रोपोर्शन के साथ नहीं लेना देना, वो अपनी जगह है। ये फर्स्ट प्रोपोर्शन है, ये थर्ड जो चल रहा है, जो हमने फाइंड आउट करना है वो मिड वाला करना है, उसका नाम मैंने ए रखा है और जो आंसर आएगा वो तो एक्स की फॉर्म में ही आएगा। हमने जो लेट किया इसको ए लेट किया है। अ, ये कंटिन्यू प्रोपोर्शन हमारे पास बन रही है, रूल लगा लो अपना, ये इस तरह लिखेंगे हम मिड टर्म को। जब भी ऐसी कंडीशन आए हमने मिड टर्म है उसको ही रिपीट करना है। जो स्टेटमेंट है वो मैंने ऐसे ही नोट कर ली है, एक्स वाई देख के घबराना मत, सिंपल स्टेप ही लगाने हैं। हाँ, ज्यादा से ज्यादा फॉर्मूला खुल सकता है, ठीक है। जो बन रहा था मैंने रूल लगा दिया, अभी मैं क्रॉस कर रही हूँ, ए को ए के पास लेके जा रही हूँ, क्या बन रहा है ए स्क्वायर, देन ये इसके पास चला जाएगा क्रॉस करके एक्स माइनस वाई, एक्स की cube minus x square y. Then अभी देखिए फॉर्मूला दिख रहा है कोई, यहाँ पर स्क्वायर है, यहाँ पर क्यूब है, फिलहाल में कोई फॉर्मूला नहीं दिख रहा है इसमें। तो देखो कुछ और देखो, इसमें कुछ ना कुछ कॉम्बिनेशन बनेगा। कॉमन दिख रहा है मेरे को इधर एक्स क्यूब एक्स स्क्वायर है, सबसे पहले मैं कॉमन को बाहर निकाल लेती हूँ कि कितना कॉमन निकल रहा है, एक्स थ्री है या एक्स टू है। छोटे वाला हम निकाल सकते हैं बाहर, मैं एक्स स्क्वायर यहाँ पर कॉमन निकाल सकती हूँ। यहाँ पर क्या बच गया एक्स, यहाँ पर एक्स स्क्वायर बाहर निकल चुका है, ये बच गया हमारे पास वाई। अगर किसी को कॉमन निकाल, निकालने में प्रॉब्लम हो तो कमेंट में बता देना, मैं उसके, उसके टॉपिक की इसकी अलग से वीडियो बना दूंगी। वैसे होनी नहीं चाहिए क्योंकि ये बहुत छोटी क्लास का कॉन्सेप्ट है कि कॉमन हमने कैसे निकालना है, आपने सेवन एट में इसको सीख लिया होगा। फिर भी अगर किसी बच्चे को प्रॉब्लम है तो वो पूछ सकता है। अभी देखिए क्या बन रहा है, x square x minus y square, ये हमारे पास आ रहा है एक्स स्क्वायर, ये बन रहा है x minus y, x minus y दो बार ही हो रहा था, मैंने उसके ऊपर स्क्वायर बना दिया। अभी ए वाला स्क्वायर है, ये स्क्वायर आप चाहो तो इकट्ठा कर सकते हो, अलग अलग रहने दो तो भी कोई बात नहीं, इकट्ठा लिखना इकट्ठा लिख लो। अभी ये वाला स्क्वायर है, नेक्स्ट स्टेप में ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, स्क्वायर रूट में। ये वाला स्क्वायर नेक्स्ट स्टेप में किस में कन्वर्ट हो गया, स्क्वायर रूट में। स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट आपस में क्या हो जाते हैं, कैंसिल। तो जो जो मिड टर्म है वो हमारे पास आ रही है एक्स, एक्स माइनस वाई। जो हमारी मिड टर्म है वो कहाँ कौन सी आ रही है, एक्स, एक्स माइनस वाई। ठीक है जी, ये हो गया हमारे थर्ड क्वेश्चन का थर्ड पार्ट। एक बार आंसर चेक कर लेते हैं, यस बिल्कुल यही है। चलते हैं अभी हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। उसकी सबसे पहले मैं आपको स्टेटमेंट चेक करवा देती हूँ। Question number fourth statement question है।
हाँ जी, स्टेटमेंट सबसे पहले देख लीजिए। What number should be subtracted from each of the numbers 23, 30, 57, 78 so that remainders are in proportion. अभी उन्होंने हमको ये चार नंबर दिए हैं, हमसे ये नहीं पूछा कि ये प्रोपोर्शन में हो जाए या हैं। उन्होंने हमसे ये पूछा है कि इसमें से हम क्या माइनस करें, इसमें से हम क्या माइनस करें कि जो हमारा आंसर है वो प्रोपोर्शन में आ जाए। और जो माइनस करना है वो हमने सेम थिंग माइनस करनी है। लेट करके चलेंगे हम, क्या लेट कर लेंगे, जो हमने माइनस करना है एक्स। अभी हमें स्टेटमेंट लिख रही हूँ, सबसे पहले है 23, 30, 57 एंड 78। ठीक है, स्टेटमेंट मैंने जो आपको दिखा दी थी बुक से, 23, 30, 57, 78। क्वेश्चन नंबर है ये 4। क्या पूछा उन्होंने, हम इनमें से क्या सब्ट्रैक्ट करें कि जो आंसर है वो हमारा प्रोपोर्शन में हो जाए। हम प्रोपोर्शन का रूल लगा सबसे पहले लेट कर लेते हैं। लेट जो भी नंबर है जो हमने इसमें से माइनस करना है वो हमने एक्स लेट कर लिया। सभी में से करो अभी ये वाले नंबर हमने प्रोपोर्शन में बनाने कि इस तरह से प्रोपोर्शन में हो जाए। ये उन्होंने हमसे बोला है कि यहाँ पर मैं एक्स की क्या वैल्यू लगाऊं, माइनस करूं कि जो आंसर है हमारा किस में आ जाए, प्रोपोर्शन में। मीन्स उन्होंने हमको ये बोला है, तो हम लगाएंगे प्रोपोर्शन का ही रूल लगाएंगे। 23 minus x, 30 minus x, 57 minus x, 78 minus x. ठीक है, अभी क्या करेंगे हम, cross multiply, this one this one, 23 minus x, नीचे है 78 माइनस एक्स, ये है 57 माइनस एक्स, 30 माइनस एक्स। ये अभी ब्रैकेट खोल के कर रही हूं मैं आपके सामने, वैसे इसकी ट्रिक भी है वो आपको डिमांड पे मिल जाएगी। 23 कितना आएगा, 78 माइनस एक्स, सबसे पहले ये लेंगे उसके अंदर ये सारा, फिर minus x, then 78 minus x. उसी तरह इस तरफ खोलेंगे 57 30 माइनस एक्स, फिर माइनस एक्स ये वाला लेंगे 30 माइनस एक्स। अभी हम क्या करेंगे, 23 को किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, 78 के साथ। फिर 23 को हम किसके साथ करेंगे, एक्स के साथ। बड़े आराम से आपने मल्टीप्लाई कर लेनी है, मैं कर रही हूँ आपके सामने। एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन। कितना बन रहा है, 1794। क्या आ रहा है हमारे पास, 1794 माइनस ट्वेंटी थ्री एक्स माइनस सेवेंटी एट एक्स। इसको इसके साथ, इसको इसके साथ करेंगे एक्स स्क्वायर। यहाँ पर स्टूडेंट्स बहुत मिस्टेक करते हैं, माइनस अंदर जाएगी तो माइनस किस में कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस में। देन कीजिए 57 को 30 के साथ 3 के साथ कर लेना, कैलकुलेशन थोड़ी सी फास्ट हो रही है, अगर कुछ गड़बड़ हो तो अपने आप करेक्ट कर लेना। Minus thirty x minus minus plus x, ठीक है, जो मेरे पास बन रहा था वो मैंने एक बार लिख लिया। अभी हम इसको करेंगे सॉल्विंग। प्लस वाले एक तरफ, एक्स वाले सारी सेटिंग करेंगे। एक्स एक्स की जो भी प्लस माइनस करना है, एक्स स्क्वायर के एक्स स्क्वायर के साथ होता है प्लस माइनस, ओनली एक्स के एक्स के साथ, कांस्टेंट का कांस्टेंट के साथ। तो मेरे को यहाँ पर एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर दिख रहा है, दोनों दोनों प्लस है ना, बीच में इक्वल टू है, इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा। कर लेते हैं अभी मैथ वाली टर्म एक तरफ करते हैं, एक्स वाली हम एक तरफ करते हैं। पहले जितनी यहाँ पर सब है पॉसिबिलिटी मैं उनको कर लेती हूँ। ये करो minus minus plus symbol of minus, minus minus plus symbol of minus. ये बन रहा है eight nine ten eleven, one गया कैरी सेवन एट नाइन टेन, इतना बन रहा है। ये बन रहा है वन सेवन वन जीरो, ये फिफ्टी सेवन और थर्टी, माइनस माइनस प्लस। अभी हम क्या करेंगे, मैथ्स वाले एक तरफ, कभी भी वन सेवन नाइन फोर से वन हंड्रेड वन माइनस नहीं कर देना, क्योंकि उसके पीछे एक्स है, उसके पीछे एक्स नहीं है, सेम फैमिली के होने चाहिए। वन सेवन वन जीरो होगा माइनस में, ये एटी वन जीरो वन उधर जाके हो गया प्लस का, एटी सेवन अपनी जगह ही है, उसका सिंबल ही चेंज करना। जो भी चीज हमने left hand side to right hand side की है, सिर्फ उसका सिंबल चेंज हो रहा है। जी सेटिंग होगी हमारी, अभी कर लीजिए माइनस, यहाँ पर आ रहा है फोर, नाइन में से वन माइनस किया एट, देन यहाँ से कीजिए इलेवन, इलेवन में से सेवन माइनस कीजिए फोर, यहाँ पर आ गया नाइन, और टेन में से वन बोरो किया ना हमने, नाइन से एट वन। अभी इस फोर्टीन को हमने क्या करना है, उधर जाके कर देना है डिवाइड, कटिंग कर लीजिए इसकी, फोर्टीन सिक्स पे चला जाएगा, फोर्टीन सिक्स या एटी फोर। सो हमें क्या सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा कि हमारा आंसर है जो प्रोपोर्शन में आ जाए, पूरी स्टेटमेंट में से हमें सिक्स को माइनस करना पड़ेगा, तो जो हमारा आंसर है वो किसमें आ जाएगा, वो आ जाएगा प्रोपोर्शन में। चलते हैं अभी हम इसके अगले क्वेश्चन की तरफ, question number fifth. Question number fifth के सबसे पहले स्टेटमेंट देखिए, word number should be subtracted from each of the number thirty one, twenty six, twenty two so that resulting number are in continue proportion. Same पिछले वाला सम बन रहा है, इसमें भी सब्ट्रैक्टेड करना है, और फर्क क्या है, उसमें चार टर्म थे, इसमें कितनी है, तीन टर्म है, और साथ में हमें ये बोल दिया है कि ये क्या है, कंटिन्यू प्रोपोर्शन। तो हमने इसको कैसे लिखना है, 31, 26, 26, 22। किसको रिपीट करना है हमने दो बार, 26 को। सेम ये बन जाएगा, दोबारा बोल देती हूँ, 31, 26, 26, 22। सो ये आपने खुद करना है। अगर प्रॉब्लम आए तो मेरे को मैसेज कमेंट कर देना, मैं आपको फिर कल नेक्स्ट वाली वीडियो में सबसे पहले ये सॉल्व करवा दूंगी। जिन बच्चों का, जिन स्टूडेंट्स का ये हो जाएगा उन्होंने कमेंट में इसका मैसेज करना है। देन अभी हम एक समय और करेंगे, फिर बाकी हम अगली वीडियो में करेंगे। क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ चलते हैं। फिफ्थ आपका हो चुका है होमवर्क में। क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 6 के लिए स्टेटमेंट है। सबसे पहले आ-, आपको मैं स्टेटमेंट दिखा देती हूँ। ये जो एक सम है अभी 6 करने जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फाइंड टू नंबर्स, दो नंबर्स हमसे पूछे उन्होंने जिनका मीन प्रोपोर्शन है 14 एंड थर्ड प्रोपोर्शन है 112। मीन प्रोपोर्शन 14 एंड थर्ड प्रोपोर्शन है हमारे पास 112। ठीक है, सबसे पहले लेट कर लो, let two numbers A and B let कर लिए। ठीक है, उन्होंने उनका जो मीन हमें दिया था, मीन प्रोपोर्शन दिया हुआ है 14 एंड जो थर्ड प्रोपोर्शन है वो हमको दिया है, थर्ड प्रोपोर्शन हमें दिया था स्टेटमेंट में 112। ठीक है, ये स्टेटमेंट हमें गिवन है, मैंने आपको बुक में से जो स्टेटमेंट है वो दिखा दी है। सबसे पहले मीन प्रोपोर्शन की तरह हम इसको यूज करेंगे। मीन 14 है, मीन 14 है तो 14 को हम कहाँ पर रखेंगे, बीच में। एक कंडीशन ये बन रही है, एक है थर्ड प्रोपोर्शन। थर्ड प्रोपोर्शन में हम थर्ड बोला तो हम इसको रखेंगे यहाँ। मैं साइड टू साइड सॉल्व कर रही हूँ, जरूरी नहीं आपने साइड टू साइड करना है, आप पहले एक सॉल्व कर लीजिए फिर दूसरा सॉल्व कर लेना, ठीक है। अभी थर्ड 3 है तो कंटिन्यू प्रोपोर्शन तो बन ही रहा है। कैसे लिखेंगे, किसको रिपीट करना है, जब भी 3 हो तो हमने सेंटर वाले को ही रिपीट करना है। ये हमारे पास बन गया 14 बाई बी, ये बन रहा है ए बी 14 स्क्वायर। जरूरत पड़े तो हम इसकी स्क्वेयरिंग कर लेंगे, फिलहाल मैं इसको यहीं पर छोड़ रही हूँ, दूसरी तरफ देख रही हूँ क्या बना है। किसको हमने रिपीट करना है, बी को। करो इसको, बी की स्क्वायर हो जाएगा ए मल्टीप्लाई 112। ठीक है, ये बन रहा है। अभी इधर से देखो बी पहले ढूंढ लेते हैं, ए की वैल्यू, ए की वैल्यू ना मैं इधर से लेके आ रही हूँ। ए की वैल्यू कितनी आएगी, बी नीचे किसका हो जाएगा, डिवाइड का, बी किसका हो जाएगा नीचे आके डिवाइड का, B square, then A value है A 14 square by B multiply 112। A की जगह पे मैंने कितना पुट कर दिया, 14 स्क्वायर अपॉन बी। देन अभी देखो बी उसके पास भेज दो, बी क्यूब, 14 कितने बार, बार है मेरे पास, दो बार। जो 112 है अभी इसके भी मैं फैक्टर बनाऊंगी। बी क्यूब 112 के सबसे पहले फैक्टर बना लेते हैं।
टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट। बी क्यूब के बन रहे हैं, एक फोर्टीन आ रहा है, फोर्टीन आ रहा है, देन तीन बार टू आ रहा है, एक फोर्टीन आ रहा है। पहले फोर्टीन मैंने पहले लिख दिया, उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। क्यूब है ऊपर, इधर क्यूब है तो उधर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये क्यूब रूट में। किस में कन्वर्ट हो गया ये, क्यूब रूट में। एक ये निकल रहा है, एक ये निकल रहा है। जैसे स्क्वायर में हम दो का पेयर बनाते हैं, क्यूब में हम कितने का पेयर बनाएंगे, थ्री का। सो कितना बन रहा है, फोर्टीन मल्टीप्लाई टू, जो बी आ रहा है वो मेरे पास कितना आ रहा है, ट्वेंटी एट। बी कितना आ रहा है मेरे पास, ट्वेंटी एट, ठीक है। अभी ए फाइंड आउट करना है, ये हमने ना इसको नंबर वन दे दिया मैंने, इसमें अभी बी की वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है। लिख देना यहाँ पर पुट इन वन, इसमें अब कर रही हूँ पुट, दोबारा दिखा देती हूँ। A by fourteen square by B, A है हमारे पास फोर्टीन स्क्वायर डिवाइडेड बाय कितना हो गया बी। फोर्टीन कितनी बार है, दो बार, एक बार है ट्वेंटी, ठीक है जी। कटिंग कर लो इसकी, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, टू टू ज़ा टू सेवन ज़ा, ठीक है। आराम से कटिंग कर लेना। ए मेरे पास कितना आ रहा है, सेवन, ए है सेवन और बी हमारे पास कितना आया था, ट्वेंटी एट, ठीक है। एक है आ रहा है सेवन, एक आ रहा है ट्वेंटी एट, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो आज हमने की है सेवन पॉइंट टू एक्सरसाइज, उसके हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स तक कर लिए हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ मैं आपको होमवर्क में दिया है, सो आपने खुद करना है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसके, इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बाकी मैंने पहले भी बताया, जिस, जिस चैप्टर की ज़्यादा डिमांड आएगी कमेंट में, कमेंट में से सबसे पहले इस, इसकी, इसको कंप्लीट करने के बाद वही चैप्टर स्टार्ट किया जाएगा। बहुत ही जल्द आपको आपके टेलीग्राम का चैनल का लिंक मिल जाएगा, जिसमें फिर हम अपना ग्रुप अलग बना सकते हैं, जो भी आईसीएसई के टेंथ के स्टूडेंट होंगे, ठीक है जी। सो आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे हम फिर दोबारा इसके अगले सम की वीडियो के साथ। Thank you.